उत्तरप्रदेश की दस राज्य सभा सीटों पर वोटिंग के बीच आखिरकार सपा प्रमुख अखिलेश यादव के साथ पार्टी के विधायकों ने ही खेला कर दिया है सपा के तीन विधायक वोटिंग करने बीजेपी नेताओं के साथ मंत्री मंडल पहुचे जिसमे राकेश पांडे अभे सिंग और राकेश प्रताप सिंग है तीनों ही सपा विधायकों ने अपनी अंतरात्म की आवाज पर वोट करने की बात कही है और साथ ही सपाविधायक मनोज पांडे ने भी वोटिंग से पहले मुख्य सचेतक पद से इस्तीफा दे दिया और बीजेबी के पक्ष में वोट कर दिया इस तरह सपाविधायकों ने ही राचेसभा चुनाव में अखिलेश यादव के समीकरण को भी गाड़ दिया है मनोज पांडे ने अपना इस्तीफा सोशल मीडिया के जरिये शेयर किया है जिसके बाद सपाविधायक ने योगी सरकार के मंतरी दया शंकर सिंग की गाड़ी में बैठ कर विधान सभा पहुचे और उन्होंने अपना वोट डाला इस दोरान उन्होंने अपने इस्तीफे पर पहली प्रतिक्रिया भी दी मनोज कुमार पांडे ने कहा समाजवादी पाटी विधान मंडल दल के मुख्य सचेतक के पद से हमने इस्तीफा दे दिया है जबकि विधायक मनोज कुमार पांडे ने अपने इस्तिफ़े वाली चिठी में कहा की कि अवगत कराना है कि आपके द्वारा हमें सभा विधान मंडल दल उत्तर प्रदेश विधान सभा का प्रमुख सचेतक नियुक्त किया गया था हते हैं मैं मुख्य सचेतक के पद्जेत त्याग बत्र दे रहा हूँ किर्पिया इसे सुईकार करने की कृपा करे वही मंत्री दया शंकर सिंग ने कहा मनोज पांडे हमेशा सनातन धर्म के पक्षधर रहे हैं राम निला के दर्शन के लिए जब प्रस्ताव आया तब वे चाहते थे कि सभी लोग दर्शन के लिए जाए लेकिन लोगों ने उसका विरोध किया आज भी ये मोदी के नीतियों पर विश्वास करवे निर्णे ले रहे हैं मनोज पांडे जी सनातन धर्म के सदेव पक्षधर रहे हैं इस पर उनका सदन के अंदर और सदन के बाहर वो बराबर बयान देते रहे हैं मनोज पांडे समेश सपा के चार विधाएकों के बागी रुखने पार्टी के तीसरे कैंडिडेट आलोक रंजन के उच्छ सदन पहुचने की उम्मीदों पर ग्रहर लगा दिया क्योंकि पार्टी के पास पहले से ही जीत के आकड़ों के मताबिक नमबर कम थे सभा के राजे सभा चुनाव में जया बच्छन राम जिलाल सुमन और आलोक रंजन चुनावी मैदान में है सपा प्रमुक खिलेश यादव ने वरियता के आधार पर पहले नमबर पर चया बच्चन दूसरे नमबर पर राम जिलाल सुमन और तीसरे नमबर पर आलोक रंजन को रखा और अब सपा विधायकों के क्रोस वोटिंग से पूरा खेल बिगड़ गया है जिससे बीजेपी के सभी आठ उमीदवारों की जीत तेमानी जा रही है